मसाला भिंडी खाने में बहुत ही स्वाधिश्ट और बहुत ही आसानी से इसको बना सकते हैं घर पे रेशिपी सुरू करने से पहले आप मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो चलिए इंग्रीडियन्स को देख लेते हैं दो हरी मिर्च लैसन कुटा हुआ हरी धनिया दो कटिए कि भिनडी को हमने इ lidi को हमने इस तरह से काट लिया है कुछ मसाले ले आइमस को मिर्च हां जी कैसे मेरी लाल मिर्च हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, साबुत जीरा, कुछ साबुत मसाले हमने लिए हैं, जिसमें तीन लॉम, काली मिर्च और दालचीनी, एक चमच नमक, चलिए इसको बनाना इस्टार्ट करते हैं, पैन हमारा गरम हो गया है, इसमें मस्टर्ड आयल डाल लेते हैं, इसको ग कटी हुए भींडी को डाल कर भून लेते हैं, इसको फाइप मिनट तक मीडियम आच के खितने बेंगे, बिंडी हमारी अच्छी सीख गई है, इसको प्लेट में निकाल लेते हैं, बिंडी को अमने प्लेट में निकाल लिया है, पैम में बचा हुआ है, तो इसे में मसाले बुनेंगे, सबसे पहले हम इसमें जीरा आइड करेंगे, साबुत मसाले, कुटा हुआ अद्रक लेसं, इसको एक निट तग भून लेंगे, साथ ही इसमें प्याज आइड कर देंगे, मिक्स कर लें इसको अची तरह से, प्याज को भी हम हलका ब्राउन होने तक भून लेंगे, प्याज हमारी गॉल्डन ब्राउन हो गई है, इसमें हरी मिर्चा आइड कर देते हैं, कटे हुए टमाटर, इसको मिक्स कर लेंगे अची तरह से, साथ ही इसमें नमक आइड कर देंगे, इसको मिक्स कर देंगे अची तरह से, इसको मिक्स कर देंगे अची तरह से, इसको दो मिनट की जिए खबर कर देते हैं, जिससे तमाटर हमारा सॉक हो जाए, तमाटर हमारा गल गया है, अब इसमें हम मसाले एड कर देते हैं, धनिया पाउडर, आधी चोटी चमच, हल्दी पाउडर, डाल मिर्च पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर, कस्मीरी मिर्च, यह कम तीखी होती है, आप चाहे तो इसको डाल सकते हैं, मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, इसको हम मीडियम फ्रेम पे एक मिट तब भून लेते हैं, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, इसको भी एक मिट तक घून लेंगे बहुत ही अच्छी लिख रही है और स्वादिष्ट भी होगी आप चाहें तो इसमें टमाटर की प्यूरी भी बना कर डाल सकते हैं मैंने काट कर डाला हुआ है इसमें हम एक कप पानी अड़ करेंगे मिक्स कर लेंगे इसको अच्छी तरह से इसको हम कवर कर देंगे पांच मिनट के लिए इसको पकने देते हैं बेंडी हमारी पक चुकी है इसको चेक कर लेते हैं मसाला बिंडी हमारी पक चुकी है इसको सारू कर लेते हैं हरी दनिया से इसकी गार्निसिंग कर लेते हैं मसाला बिंडी हमारी रेडी हो चुकी है आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी दिख रही हैं तो आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो आप लाइक जरूर करें और कमेंट बॉक्स में अगना कमेंट करना ना भूलें थैंक्स फॉर वाचिंग थैंग थैंग प्रेश कर दो